सरकार चार सौ पार करने का दावा कर रही थी, आज वो अपना बहुमत तक पूरा नहीं कर पाई है। इससे ये बड़ा स्पष्ट है कि मोदी जी जो भी तानाशाही से काम कर रहे थे उसको देश ने, जनता ने नकार दिया है। अगर मैं दूसरी बात करूं कुरुक्षेत्र की, तो कुरुक्षेत्र में जिस तरीके से चुनाव लड़ा गया, माननीय गुप्ता जी चुनाव लड़े इंडिया अलायंस की तरफ से, कांग्रेस के साथी भी सपोर्ट किए और सबके सपोर्ट से, सहयोग से इस सीट पर पूरी ताकत से चुनाव लड़ी गई। और चुनाव के नतीजे अगर आप देखेंगे तो लगभग उन्नीस बीस हजार से सीट रह गई। मुझे ये लगता है कि ये चुनाव काफी मजबूती से लड़ा गया और नतीजे काफी इनकरेजिंग है। लगभग चार विधानसभा ऐसे हैं जहां पर हम जीते, दो ऐसी विधानसभा हैं जहां पर कॉन्टेस्ट काफी टफ रहा है, दो ऐसे विधानसभा है जहां पर रीजनेबली हम लूज किए। मोटा मोटे अगर आप देखोगे तो ये काफी अच्छी शुरुआत है। आने वाले समय में आम आदमी पार्टी और भी अच्छा करेगी।
पाठक साहब, कांग्रेस के साथ रहने का कोई नुकसान हुआ? आम आदमी पार्टी को ज्यादा फायदा हुआ या कांग्रेस को ज्यादा फायदा हुआ इस गठबंधन का?
देखिए, हम शुरू से ही ये कह रहे थे कि हम अपने फायदे और नुकसान को देखकर गठबंधन में नहीं आए थे। अगर शायद हम अपने फायदे और नुकसान को देखते तो मैं आपको उत्तर दूसरा दे सकता था, लेकिन देश के लिए ये जरूरी था कि सारा विपक्ष एकजुट हो। आ, और आप इसका प्रभाव भी देखिए, नरेंद्र मोदी जी जो चार सौ पार का आंकड़े की बात कर रहे थे, आज अपनी ढाई सौ पार भी नहीं कर पाए, बहुमत नहीं ला पाए। ये इसी का नतीजा है कि पूरा विपक्ष एकजुट रहा और हर व्यक्ति ने, विपक्ष ने अपने अपने तरीके से सहयोग किया है। किसी की कहीं कोई प्रत्यक्ष रूप से किया, कोई अप्रत्यक्ष रूप से किया। तो देश इंपॉर्टेंट था और मुझे ये लगता है कि अलायंस करके, गठबंधन करके देश को फायदा हुआ।
आगे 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 आप कांग्रेस के साथ आगे जाना चाहेंगे,
सर, विधानसभा चुनाव को लेकर क्या तैयारी है आप लोगों की? क्योंकि कांग्रेस ने कह दिया कि हम चुनाव इस बार अलग से लड़ेंगे, हमारा गठबंधन सिर्फ लोकसभा तक है, तो आप लोगों की क्या तैयारी है विधानसभा चुनाव?
देखिए, गठबंधन लोकसभा तक के लिए था, लेकिन आगे की सारी जानकारी, सारा डिस्कशन केजरीवाल जी तय करेंगे। अभी वो आ, इन लोगों ने जेल में उन्हें रखा हुआ है, तो जब वो बाहर आएंगे, जब वो डिस्कस करेंगे तो इस पे एलेबोरेट डिस्कशन करेंगे। आम आदमी पार्टी सर्वसक्षम है, पूरी तरीके से तैयार है और हम अपना कैंपेनिंग आज से शुरू कर देंगे।
लेकिन चाहते हैं आप कि कांग्रेस साथ रहे,
मैं आप, मैं आपको स्पष्ट जवाब दे रहा हूं। देखो, लोकसभा तक के लिए ये अलायंस था, इसके बाद विधानसभा के या जो भी चुनाव आगे आएंगे ये निर्णय केजरीवाल जी लेंगे। केजरीवाल जी अभी जेल में, उनसे संपर्क साधते ही वो आगे का डिस्कशन करके इसको स्पष्ट कर देंगे।
लेकिन हरियाणा की टीम तैयार है कांग्रेस के साथ जाने को? आपकी फीडबैक तो लिया होगा।
देखो, मैंने ये नहीं कहा कि किसके साथ जा रहे हैं, मैं ये कह रहा हूं कि आम आदमी पार्टी पूरी तरीके से तैयार है। एक एक बूथ पे, एक एक बूथ पे हमारी मजबूत टीम है। पूरी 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 हरियाणा के हर बूथ पे हमारा प्रेजेंस है।
संदीप जी, संदीप जी आपको लगता है विपक्षी एकता जैसे लोकसभा चुनाव में थी, वैसा विधानसभा में भी जरूरी है?
हम चुनाव लड़ेंगे।
आपको लगता है बीजेपी को हटाने के लिए?
मुझे लगता है कि बीजेपी तो अपने आप से ही हार रही है। जो बीजेपी का सिचुएशन है वो इस बार आप देख सकते हैं कि खट्टर साहब ने जो मठ मारी थी उसके बाद नए मुख्यमंत्री जी बने, वो संभाल नहीं पाए। तो अब जो डिक्लाइन है वो अपने आप को ही खत्म कर लेगी। तो मेरा ये मानना है कि जनता आगे बीजेपी को हटाने के पक्ष पे ही काम करेगी।
हटाएगा कांग्रेस?
संदीप जी, हरियाणा के तीन जो सांसद हैं वो सेंटर में मिनिस्टर बने हैं, हरियाणा के मुख्यमंत्री मंत्री बने हैं, तो आपको क्या लगता है सर, भारतीय जनता पार्टी को हरियाणा में इस फार्मूले का इस विधानसभा चुनाव में कोई फायदा होगा? आम आदमी पार्टी की तैयारी है सर, कोई चुनौती है?
देखिए, ये सारे फॉर्मूले वॉर्मूले जो होते हैं ना, वो सारे किताब में होता है। अगर आप जनता की सेवा करोगे तो बिना फॉर्मूले के भी आप जीत जाते हैं। और यही लोग जो इतने साल से मुख्यमंत्री थे वही मंत्री बने, जितनी उनकी कार्य क्षमता थी, योग्यता थी, वो यहाँ पे कर गए। अगर उनको करना होता तो हरियाणा कर लिए होते। लेकिन उन सब चीजों में जाने के बजाय भारतीय जनता पार्टी की दिक्कत यह है कि इनकी सोच में ही दिक्कत है। ये जनता के लिए काम नहीं कर रहे, ये अपने आप को बड़ा करने के लिए कर रहे।
आपने कहा
कैथल में संदीप जी, कैथल में एक सिख युवक को आज ईंटों से पीटा गया है और कहा गया है कि वो खालिस्तानी है इसलिए पीटा गया है। उसको आप कैसे देखते हैं? क्योंकि एक इंसिडेंट हुआ कंगना वाला, उसके बाद अब एक सिख युवक को पीटा गया, खालिस्तानी कहा गया।
ये बड़े दुर्भाग्य की बात है कि पंजाब में कंगना रनौत जी के साथ जो भी हुआ, मुझे उसका डिटेल नहीं पता है। पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है, थप्पड़ मारा गया, नहीं मारा गया, कैसे मारा गया, वो तो पुलिस अपना काम करेगी, कानून। लेकिन एक चुने हुए प्रतिनिधि को, सांसद को ये कहना कि पंजाब में अब सारे लोग खालिस्तानी आतंकवादी हो गए, ये बड़े दुर्भाग्य की बात है। उनको ये मालूम नहीं है कि पूरे देश का पेट पंजाब और हरियाणा मिलके पूरे देश का पाल पेट पाल रहे हैं। उनको ये मालूम नहीं है कि पंजाब और हरियाणा से सबसे ज्यादा आर्मी में जाते हैं, फौज में जाते हैं, आपकी देश की सेवा। तो पंजाब हरियाणा आपको खाना खिलाए, पंजाब हरियाणा आपकी सुरक्षा करे, पंजाब हरियाणा दिन जी मेहनत करके आपके देश को आगे बढ़ाए, और आप इस तरीके से उलझलूल बात करोगे, ये अच्छी बात नहीं है, ये शोभनीय नहीं है। ये देश की अखंडता और एकता के लिए भी गलत है, इसका खंडन होना चाहिए।
संदीप जी, हरियाणा की जो मौजूदा सरकार है वो अब फील्ड में उतर रही है। दो दो घंटे डी सी को कहा गया कि आप जनता दरबार लगाएं, परिवार पहचान पत्र, प्रॉपर्टी I D जैसे जो तमाम मुद्दे जो आपके पार्टी के नेताओं ने चुनाव में भी उठाए, उन मुद्दों पर अब समाधान की बात हो रही है, गरीबों को प्लॉट देने की बात हो रही है। आपको आप क्या कहेंगे सर, इस बीजेपी की जो इस रणनीति को, विधानसभा चुनाव की रणनीति को कैसे देखते हैं?
देखो, जैसे बरसात होता है तो बहुत सारे लोग अपने घरों से निकल जाते हैं, ये वैसे ही अब चुनाव जब आता है तो चुनाव आने के कारण ये लोग निकल निकल के कुछ कुछ एक्टिविटी करेंगे। इनसे सीधा प्रश्न यही है कि आपने कितने युवाओं को रोजगार दिया हरियाणा में, आपने कितने किसानों के ऊपर गोलियां बरसाई और उसमें आपका क्या योगदान रहा, आपने किसान आंदोलन में किसानों को दबाने के लिए क्या क्या हथकंडे अपनाए, आपने हमारी माँ बहनों के साथ जो अपमान हुआ उसके लिए आपने लड़ा क्यों नहीं, आपने कितने स्कूल बनाए, आपने कितने अस्पताल बनाए, आपने लॉ एंड ऑर्डर का हरियाणा में क्या बुरा हाल किया है और क्यों किया है, ये सारे प्रश्न का उत्तर चाहिए। अगर आप कहोगे कि अब मैं निकल जाऊं यहां पर डी सी को लेकर और ये चार भाषण दे दूं, इससे नहीं चलेगा। पॉइंट वाइज पिछले कार्यकाल का लेखा जोखा जनता को चाहिए और जनता को मांगनी चाहिए।
आज भूपेंद्र हुड्डा ने pressconference की है, तो उसमें जब उनसे पूछा गया गठबंधन के बारे में तो उन्होंने साफ नकार दिया कि विधानसभा हम अकेले लड़ेंगे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि बी जे पी और कांग्रेस के बीच हरियाणा में मुकाबला रहेगा, बाकी कोई भी पार्टी है उनका मुकाबला नोटा से रहेगा। इसके जवाब में क्या कहें?
अभी हमने कुरुक्षेत्र में चुनाव लड़ा, कुरुक्षेत्र में चार विधानसभा पे हम जीते, दो विधानसभा में कॉन्टेस्ट काफी टफ रहा है। और अगर देश में कुछ गिने चुने सीटों की बात हो रही थी कि मजबूती से लड़ रहे हैं, उनमें से एक कुरुक्षेत्र था। पूरा देश कह रहा था कि एक सीट जो सबसे पहली निकलेगी और मजबूती से लड़ रहे हैं वो कुरुक्षेत्र का। ये निर्णय कि कौन कितने और कैसे लड़ेगा वो जनता का है। जनता जनार्दन है, जनता अपना आदेश देगी। हम हर एक बूथ पर मजबूती से हमारी टीम तैयार है और आपने देखा होगा कि हम कैसे चुनाव लड़ते हैं, बहुत अच्छा लड़ेंगे।